Hi friends, welcome to my channel Kritika JNV and I wish you all are fine. So today we will together discuss the NCERT class 8 English supplementary chapter The Duck and the Kangaroo. So we will discuss it line by line. Let's start.
So so, ये जो poem हमें पढ़ना है duck and the kangaroo, इसके पोइट हैं Edward, जिन्होंने बहुत ही ब्यूटीफुल्ली दो फ्रेंड्स के बीच की कन्वर्सेशन को अपने poem के स्टैंजा में डिस्क्राइब किया हुआ है। ठीक है, तो दो दोस्त हैं यहाँ पे, duck और kangaroo. यहाँ पे आपको duck और kangaroo की इमेज भी दिख रही होगी। सो यही है duck और kangaroo. और जैसा कि आप जानते हैं duck जो है वो पानी में रहता और kangaroo तो कहीं भी रह लेता है, और वो तो वाटर में भी jump करता है और लैंड में भी कर सकता है, है ना। kangaroo ही है ना जो अपने यंग वंस को अपने पाउच में भी रखता है। सो ये तो सारे फैक्ट्स हैं, पर यहाँ पे ये एक imaginary और बहुत ही स्वीट सी poem है। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। Two friends, the duck and the kangaroo, are about to set out on a long pleasure trip. The kangaroo, uh, though happy to carry the duck all the way on the tip of his tail, is wary of her wet feet. What will the duck do to make the kangaroo feel comfortable over land and sea? Uh, let's find out how they go about it. So ये जो paragraph है ये poem से पहले mention किया हुआ है, जिसमें से आपको आइडिया दे रहा है, एक छोटा सा आइडिया दे रहा है कि इस poem में हमें क्या पढ़ना है। तो दो दोस्त हैं, जैसा कि मैंने बताया स्टार्टिंग में, duck और kangaroo, और ये जो है एक ट्रिप की प्लानिंग कर रहे हैं, बहुत ही मज़ेदार प्लेजर ट्रिप की। और जो kangaroo है वो बहुत ही खुश भी है कि अगर मैं इस ट्रिप के दौरान जो है अपनी टेल, अपनी पूंछ की टिप पे और duck को बैठाऊं और उसे पूरी जगह घुमाऊं। लेकिन बस वो एक बात से टेंशन में है, वो वरी है, चिंता में है कि जो duck का feet होता है, जो duck के पाँव होते हैं, वो बहुत ही गीले और ठंडे होते हैं। तो अब देखना ये है कि जो duck है उसका फ्रेंड वो क्या करेगा जिससे kangaroo जो है कंफर्टेबल फील करे लैंड और सी की ट्रैवलिंग के दौरान। तो हमें इस poem में यही जानना है, we have to find. So let's begin. Said the duck to the kangaroo, good gracious, how you hop over the fields and the water too, and if you never would stop. My life is bore in this nasty pond, and I long to go out in the world beyond. I wish I could hop like you, said the duck to the kangaroo.
सो कन्वर्सेशन के पहले स्टैंजा में जो है सबसे पहले डक कह रहा है कंगारू से गुड ग्रेसियस। ग्रेसियस मतलब होता है जो कि बहुत ही पोलाइट और हम्बल नेचर का हो, काइंड हो, ठीक है। तो वो जो है वो उसे पुकार रहा है, मतलब उससे कहते हुए कह रहा है कि गुड ग्रेसियस, बहुत ही हम्बल वाले, दयावान, how you hoop. वो कंगारू से कह रहा है तुम कितना अच्छा jump करते हो, ठीक है। सो ग्रेसियस मतलब होता है काइंड और हम्बल, और हुप मतलब होता है jump करना, ठीक है। तो वो कह रहा है कि तुम कितना अच्छा jump करते हो फील्ड्स में भी और वाटर में भी, और अगर तुम मतलब इस तरह से जंपिंग करते हो लगता है कि कभी रुकोगे ही नहीं, ऐसा लगता है कभी नहीं स्टॉप होगे। मेरी लाइफ तो बहुत ही बोरिंग हो गई है इस nasty पॉन्ड में। सो पॉन्ड मतलब होता है तालाब और nasty मतलब होता है बुरा, dirty, ठीक है। तो यहाँ पे जो है वो डक कंगारू से कहता है कि मेरी लाइफ तो बहुत बोरिंग हो गई और तुम तो इतना अच्छा जंपिंग करते हो, और मैं जो है बहुत ही समय से, बहुत ही लंबे समय से एक्चुअली कहीं भी वर्ल्ड का ट्रैवलिंग नहीं किया, कहीं नहीं घूमा। काश मैं भी तुम्हारे तरह jump कर पाता और ट्रैवलिंग भी कर पाता दुनिया की। वो ऐसा कह रहा है, कौन कह रहा है? डक कह रहा है कंगारू से। Said the duck to the kangaroo. Next stanza में है, please give me a ride on your back, said the duck to the kangaroo. I would still sit, sorry, I would sit quite still and say nothing but quack. वो कह रहा है कि प्लीज़ मुझे एक सवारी, मतलब एक बार मुझे बैठने के लिए दे दो अपनी बैक पे, यानी अपनी पीछे। Said the duck to the kangaroo. ऐसा डक जो है कंगारू से कह रहा है कि मैं पूरी शांत तरीके से बैठूँगा और कुछ भी नहीं, बस हाँ quack quack करूँगा, क्योंकि हम जानते हैं कि जो ये डक होता है उसका तो नेचर ही होता है quack करना। सो इसीलिए वो बोल रहा है कि मैं बस कुछ नहीं करूँगा, quack quack करूँगा और उसके अलावा कुछ भी नहीं करूँगा, ठीक है। The whole of the long day throughout and we did go to the Dee and the Jelly Bo Lee, over the land and over the sea. Please take me on a ride, oh do, said the duck to the kangaroo. So ये जो कह रहा है डक कंगारू से, वो बहुत ही स्वीटली और रिक्वेस्ट करते हुए कह रहा है कि पूरा दिन जो है यूँ इस तरह ही बीत जाएगा, हम अगर चलेंगे ट्रैवलिंग करने तो हम पूरा दिन जो है बहुत ही मस्ती में गुजारेंगे, हम जो है डी या डी जाएँगे, Jelly Bo Lee जाएँगे। तो अब आप लोग सोच रहे होंगे ये क्या होता है, तो ये जो है Jelly Bo Lee और डी एक imaginary प्लेस है और कुछ नहीं, एक जो है सिर्फ पोइट ने जो है अपनी पोइट्री में ब्यूटीफुलनेस लाने के लिए दो इस तरह काल्पनिक जगह का नाम दिया है, ठीक है। तो वो लोग कह रहे हैं कि वो लोग यहाँ यहाँ की यात्रा करेंगे, over the land and the sea, पूरी लैंड की, पूरे समुद्र की यात्रा करेंगे। तो इसीलिए प्लीज़ मुझे एक अपने बैक पे राइड करने दो, प्लीज़ मुझे करने दो। ऐसा डक जो है रिक्वेस्ट कर रहा है कंगारू से। Okay, let's see in next stanza. Said the kangaroo to the duck. अब देखिए पहले के दो स्टैंजा में डक ने कंगारू से कहा और अब जो इस स्टैंजा में कंगारू डक से कह रहा है, this requires a little reflection, perhaps on the whole it might bring me luck, and there seems but one objection, which is if you will let me speak so bold, your feet are unpleasantly wet and cold and would probably give me the uh, rheumatism, said the kangaroo. तुम्हें क्या लगता है, तुम जो इतना मुझसे रिक्वेस्ट कर रहे हो तो क्या मुझ पे इसका कोई असर नहीं हो रहा है? ये कंगारू कह रहा है डक से, ठीक है। तो मुझे भी कोई आपत्ति नहीं है, मैं भी बहुत ही चाहता हूँ, इच्छुक हूँ कि मैं तुम्हें अपने बैक पे राइड करने दूँ, लेकिन जो है मुझे इसके लिए थोड़ा सोचना पड़ता है, विचार करना पड़ता है। और मैंने जो मतलब नोटिस किया है कि जो तुम्हारे पाँव हैं, तुम्हारे जो feet हैं, वो बहुत ही वेट और कोल्ड रहते हैं, और बस यही एक objection है मेरा, क्योंकि जो है मुझे बाकी सारे किसी भी चीज़ से दिक्कत नहीं है, तुम बोल्ड बोलोगे या फिर किसी भी चीज़ से, क्योंकि मैं खुद तुम्हें राइड देना चाहता हूँ अपने बैक पे, पर जो तुम्हारा फिट है वो बहुत ही अनप्लीजेंटली वेट और कोल्ड रहता है, और वो जो है मुझे एक रोमैटिस, सो ये एक तरह की बीमारी है जो इन्फेक्शन होती है ना, ठंड से जो इन्फेक्शन होती है, तो वही ये रोमैटिस डिजीज़ के बारे में यहाँ जिक्र किया गया है कि कंगारू कह रहा है कि तुम्हारे उस वेट और कोल्ड feet से मुझे हो सकता है। Said the duck, next stanza में है, As I sat on the rocks, I have thought over that completely, and I bought four pairs of worsted socks which fit my web feet neatly, and to keep out the cold I have bought a cloak, and every day a cigar I will smoke, all to follow my own dear true love of a kangaroo. Means बत्तख जो है वो जो डक है वो बता रहा है कंगारू को कि तुम्हें इसके बारे में टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। मैंने जो है Rocks के पास मतलब जो जब जगह थी पत्थरीली, वहाँ मैंने बैठ के बहुत सोचा इस बारे में। फिर मैंने एक आइडिया निकाला। वो आइडिया क्या है कि मैंने जो है चार पेयर जो है वो ऊनी woollen के जो है सॉक्स खरीद लिए हैं, जुराबे जो होती है मोज़े वो ख़रीद लिए हैं। और तो और इसके साथ मैंने जो है खुद के लिए गर्म रखने के लिए मतलब कोट जैसा लबाद, मतलब वो एक तरह का कपड़ा है यहाँ पे जिक्र जो किया गया है, ठीक है। तो वो मैंने खुद को गर्म करने के लिए ख़रीद लिया है, ठीक है। यहाँ पे क्लॉक जो होता है उसका मतलब यही होता है लबादा, मतलब जो खुद को ठंड से प्रोटेक्ट करने के लिए जो है पूरी तरीके से जो डक है वो प्रिपेयर्ड होके आया खुद को। उसने जो है सॉक्स भी खरीद लिए, फोर पेयर ऑफ सॉक्स, और तो और उसने खुद को पूरी तरीके से वार्म रखने के लिए एक कवर जैसा ड्रेस भी खरीद लिया ताकि वो खुद को गर्म रख सके। और इसी के साथ साथ जो है उसने स्मोक करने की भी बात कही है, मतलब स्मोक करने से क्या होता है कि इंसान थोड़ा गर्म रहता है अंदर से भी। तो उसने जो है पूरी तरीके से प्रिपरेशन की है स्मोक के थ्रू, सॉक्स ख़रीद लिए हैं, क्लॉक ख़रीद लिए हैं, ताकि वो जो है ठंडे से पूरी तरीके से बचा रहे और उसका जो फिट है, जो उसका पैर है वो वेट नहीं हो, कोल्ड नहीं हो, बल्कि वो वार्म हो, यानी कि गर्म हो। उसे उसे गर्म करने के लिए तो सॉक्स ख़रीदे हैं, लव ऑफ ए कंगारू। और वो इस तरह से प्यार से कह रहा है कंगारू को कि मैं, मुझे तुम्हारी बहुत ही चिंता है, इसीलिए मैंने जो तुम्हारे जितने भी अच्छी चीज़ें हैं, मतलब तुम्हारे लिए उस सारी चीज़ों को फॉलो किया है। वो डियर यानी प्यारे कंगारू, इस तरह वो कंगारू से कह रहा है। Said the kangaroo, I am ready, all in the moonlight pale, but to balance me well, dear duck sit steady and quiet at the end of my tail. So away they went, went with a whoop and a bound, and they hooped the whole world three times round, and ho so happy, oh ho, as the duck and kangaroo. So poem में कह रहा है लास्ट स्टैंजा में कंगारू कहता I am ready, मैं तैयार हूँ, मुझे अब क्या प्रॉब्लम होगी। तो हम लोग जो है Moonlight में, यानी जो चाँद की रात होती है, मतलब हम लोग जो है निकल जाएँगे और हम, हाँ लेकिन वो थोड़ा सा केयरफुल करते हुए बोलता है डियर डक यानी प्यारे डक, तुम जो है सिट स्टडी यानी अच्छे तरीके से बैठना, मुझे बैलेंस करने देना और जो है शांत रहना, शांत से मेरे टेल के एंड हिस्से में यानी टिप पे जो पूंछ का अंतिम हिस्सा था जो फिगर में भी दिया हुआ था स्टार्टिंग में, मतलब उस तरीके से अच्छे से शांति से बैठ जाना बैलेंस करते हुए। तो हम जो है फिर jump लगाएँगे और एक बॉन्ड मतलब बहुत ही बड़ा बड़ा jump मारेंगे और इस तरह हम लोग पूरी ट्रैवलिंग करेंगे।
और पूरा वर्ल्ड जो है वो हम थ्री टाइम्स राउंड यानी पूरे दुनिया का जो है हम लोग तीन चक्कर लेंगे और हम लोग खूब मतलब ये है हैप्पीली प्रसन्नतापूर्वक जो है ट्रैवलिंग करेंगे। सो, तुम तो बहुत ही खुश होगे है ना? तो हम खुशी के साथ तीन चक्कर जो है दुनिया की लगाएँगे और ट्रैवलिंग करेंगे। तो इसी तरह जो है सारे मतलब डक और कंगारू ट्रैवलिंग करने जाते हैं। सो यहाँ पे poem एंड हो जाती है। और यही था हमारा poem duck and the kangaroo. Okay इस poem में जो है हमें दो दोस्तों के बीच की जो कहानी बताई गई है उसमें यही जताया गया है कि अगर किसी एक को प्रॉब्लम हो तो उसे हमें हैंडल करना चाहिए। सो हमारे लिए ये मोरल है कि हमें किसी भी सिचुएशन में कुछ ना कुछ सल्यूशन निकालना चाहिए और जो भी हो फ्रेंडशिप में हमें कोई प्रॉब्लम नहीं आने देनी चाहिए और सल्यूशन निकाल के हैप्पीली सर्वाइवल करना चाहिए। सो ये बहुत ही अच्छी poem थी। Edward इसके पोइट थे Edward लेयर।
बहुत ही अच्छे पोइट है और उन्होंने इस poem को भी बहुत अच्छे से लिखा है। So thank you for watching the video, like share and subscribe my channel. और इस चैप्टर के Word-Meaning आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देख सकते।